तो जी हाँ दोस्तों, चौबीस छब्बीस के बाद हम अब अगले गुणांक पर पहुँचे हैं कि जिसका गुणांक अट्ठाईस है, मतलब छब्बीस से अट्ठाईस है, उसको देखिए कितना नंबर लाना पड़ेगा सुपर टेट में, चाहे वो किसी भी जो है स्ट्रीम से हो, तो उसका जो है सिलेक्शन श्योर एंड शॉर्ट हो जाए। तो इस वीडियो में आज हम बात करेंगे। तो बात कर लेते हैं जो अगली वीडियो, जो पिछली वीडियो थी दोस्तों, जो जिसमें मैंने बताया था आपको चौबीस व छब्बीस गुणांक वाले अभ्यर्थियों को कितना स्कोर करना होगा, उसी क्रम में आ जाए। देखिए अट्ठाईस आपका यहाँ पर अकेडमिक गुणांक है, जो छब्बीस से अट्ठाईस के बीच में आते हैं उनका यहाँ एनालिसिस है, लेकिन मैं मोटे तौर पर मान रहा हूँ कि जिनका जो है अट्ठाईस गुणांक है, तो आप लोग जो है समझिएगा कि जिनका अट्ठाईस गुणांक है उसको जो है कितना गुणांक बनाना पड़ेगा कि उसका टोटल जो है बने वो पचहत्तर गुणांक बने। तो देखिए यहाँ पर अगर पचहत्तर में से हम अट्ठाईस माइनस करते हैं तो देखिए सैंतालीस, मतलब आप लोगों को सैंतालीस गुणांक बनाना पड़ेगा लिखित परीक्षा में, जिसका एकेडमिक गुणांक अट्ठाईस है। अब देखिए सैंतालीस गुणांक बनाने के लिए आपको नंबर कितने लाने पड़ेंगे, डेढ़ सौ में से। तो देखिए सौ गुणांक पे फिर एक बार मैं बता रहा हूँ चालीस, एक सौ दस गुणांक पे चवालीस, एक सौ बीस गुणांक पे अड़तालीस, लेकिन आपको लाने तो सैंतालीस ही हैं। तो देखिए यहाँ पर आपका स्कोर जो है होगा एक सौ पंद्रह से एक सौ अठारह के बीच में। तो दोस्तों जिनका भी एकेडमिक गुणांक अट्ठाईस है, छब्बीस से अट्ठाईस के बीच में है, तो देखिए यहाँ पर आपका अट्ठाईस गुणांक पहले से ही है, और अगर आप वहाँ पर सैंतालीस स्कोर करते हैं तो आपका टोटल पचहत्तर हो जाएगा। अब आप लोगों को जो है सैंतालीस लाने के लिए लगभग एक सौ पंद्रह से एक सौ अठारह नंबर स्कोर करने पड़ेंगे एक सौ पचास में से। तो देखिए ये जो है एक सौ पचास में से अगर आप एक सौ पंद्रह से एक सौ अठारह के बीच में स्कोर करते हैं तो कहीं ना कहीं आप सेफ कैटेगरी में हैं, सेफ जोन में हैं आप। ये दोस्तों जनरल की बात हो रही है, अगर कैटेगरी की बात कर लें तो देखिए दो तीन नंबर कम मानिएगा आप, एससी की बात कर लें तो उससे भी दो तीन कम नंबर कम मानिएगा आप। हालांकि ये स्कोर सेफ स्कोर होगा जिसका एकेडमिक गुणांक अट्ठाईस है या छब्बीस से अट्ठाईस के बीच में है। बाकी दोस्तों बिल्कुल जो है इसी गुणांक के आसपास आप लोगों को स्कोर करना पड़ेगा, तब आप सेफ जोन में जाएंगे। देखिए कम से कम आपको पचहत्तर बनाना है, कम से कम सौ में से पचहत्तर बनाना है, तब आपका जो है सिलेक्शन सुनिश्चित हो सकता है। सेफ जोन में जा सकते हैं, सिलेक्शन अभी भी सुनिश्चित नहीं है, आप सेफ जोन में होंगे। बाकी दोस्तों कल की वीडियो में बताएंगे जिसका एकेडमिक गुणांक तीस है उनको कितना स्कोर करना पड़ेगा जिससे आप जो है सेफ जोन में जाएं। बाकी दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। तो thank you friend, जय हिंद, जय भारत।